लो जनाब, एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके माइंड में भी है, पहले सुन लें क्वेश्चन को, फिर बताइएगा कि आपके माइंड में था या नहीं। यार मेरा पीसी कौन सा होना चाहिए data science और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को सीखने के लिए? और आप में से काफ़ी लोग ना इन चीज़ों को लेके बड़े परेशान होते हैं कि यार पीसी कौन सा हो, यानी कि जिसमें मैं काम करूं वो सॉफ्टवेयर और उस पर जो जो चीज़ें मैंने रन करनी है वो ठीक चलेंगी नहीं चलेंगी, उसका आंसर इस लेक्चर में आपको मिलने वाला है। तैयार हैं? होपफुली तैयार होंगे। तो यहाँ पे मैं आपको बताने लगा हूँ पीसी की कॉन्फ़िगरेशन कौन सी होनी चाहिए, ठीक है। सबसे पहली चीज़, आपके पास कम अज़ कम सिक्सटीन जी बी रैम हो पीसी की, एक Laptop हो सिक्सटीन जी बी रैम का, ठीक है, और उसका स्क्रीन साइज़ ऐसा हो ना तो वो बहुत छोटा हो, यानी कि तेरह इंच वाला नहीं लेना, ना आपने बहुत बड़ा ले लेना सत्रह इंच वाला कि उसको कैरी करना मुश्किल हो जाए। तो कौन सा लेना है फिर आप कम अज़ कम पंद्रह इंच या चौदह इशारिया नौ इंच समथिंग का होती है स्क्रीन साइज़, वो वाला ले लें। This is my recommendation, आप सत्रह भी तेरह भी ले सकते हैं, it's up to you. तीसरी चीज़, आपने एस एस डी लेनी है, जिसको हम सॉलिड स्टेट डिस्क बोलते हैं, यानी कि आपकी हार्ड ड्राइव। और ये आपने एस एस डी क्यों लेनी है, क्योंकि ये एक थोड़ी सी फास्ट पेस्ड एस एस डी होती है, यानी कि हार्ड डिस्क होती है। ये मिनिमम दो सौ छप्पन जी बी आपके पास होनी चाहिए, और मैक्सिमम अगर आपके पास वन टेराबाइट है that's that's fine as well, पाँच सौ बारह जी बी हो तो तब भी ठीक है। इससे क्या होता है, आपके सिस्टम की स्पीड डबल हो जाती है। अगर आप एच डी डी यूज़ कर रहे हैं ना, वो दौर पुराना हो गया, अब एस डी डी की तरफ जाएं, ठीक है। Then number four पे आप कम अज़ कम कोर आई फाइव अपने पास रखें इंटेल का, और अगर आप राइजन का देख रहे हैं तो इसी का सब्सटीट्यूट कोई होना चाहिए, राइजन फाइव हो सकता है, राइजन सेवन हो सकता है, it's up to you, लेकिन कोर आई फाइव होना ज़रूरी है आपके सिस्टम का। अगर इससे एडवांस है आपके पास, यानी कि कोर आई सेवन है प्रोसेसर या इससे भी आगे वाला है, तो that's good. Core i five minimum है। अगर आपके पास नहीं है core i five minimum, don't worry about that, जो भी है उसको चलाएं, अभी तक के लिए कोई मसला नहीं है। एडवांस लेवल पे जाएंगे तो अल्लाह ताला आपको रिज़्क और दे, फिर आप उसको परचेज़ कर लीजिएगा, ठीक है। और कोशिश करें कि जब प्रोसेसर आप लें तो उसको आप उसकी सीरीज़ को चेक कर लें कि वो जनरेशन कौन सी है, ठीक है। जनरेशन मैटर्स अ लॉट। तो जनरेशन का मतलब है थर्ड जनरेशन है, सेवन्थ जनरेशन है, इलेवेंथ जनरेशन है, ये आप देख लें और कोशिश करें जितना आपके पास गुड़ है उतना डालें और एडवांस लेवल का लें, ठीक है। आप में से कुछ लोग मैकबुक को लेने का सोच रहे होंगे या उनके पास मैकबुक होगा, तो मैं एक बात आपको बता दूं अपने एक्सपीरियंस से, मैं भी मैकबुक यूज़ कर रहा हूँ। मैकबुक एम वन या एम टू चिप वाला बहुत फास्ट चलता है, लेकिन सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन की बड़ी प्रॉब्लम्स आती हैं इनमें, ठीक है।
तो अगर आप ये सोचें कि मैकबुक आपने लेना है तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि मैकबुक के बजाय कोई ऐसा सिस्टम ले लें जो कोर आई सेवन रखता हो और अच्छी स्पेक्स में विंडोज़ वाला Laptop हो फॉर नाउ, ठीक है। एंड देन अगर मैकबुक है भी सो डोंट वरी, मैं आपको वो तरीक़ेकार बताता जाऊँगा। फिर अगली चीज़ आती है जनाबे वाला, आपके पास जब आप एक पीसी को परचेज़ करने के लिए मूव कर रहे होते हैं, सो वो है आपका ग्राफिक कार्ड। अगर आपका ग्राफिक कार्ड आपके सिस्टम में डेडिकेटेड पड़ा हुआ है इट्स फाइन, नहीं है then it's fine as well. So अगर है तब भी ठीक, नहीं है तब भी ठीक, so don't worry about graphic card. अगर है तो ठीक है, नहीं है तो कोई मसला नहीं है। हाँ, अगर आप लेने का सोच रहे हैं तो मैं रिकमेंड करूँगा कम अज़ कम फोर जी बी का हो और एनवीडिया का हो। ये Machine Learning में आपको बहुत हेल्प करेगा। कम अज़ कम फोर जी बी, फोर से एट भी ले लें तब भी ठीक है, ठीक है। ये ग्राफिक कार्ड क्या होता है आप देख लीजिएगा, आपको समझ आ जाएगी। रैम मैंने सोलह जी बी बताई है, ये मिनिमम है। ये अगर आप बत्तीस करवा लें तो क्या ही बात है, चौंसठ हो जाए तो उससे बड़ी बात है। और ये पीसीज के अंदर आती है, लेकिन वही बात, जितना आप गुड़ डालेंगे उतना मीठा होगा, it's up to you. Then आपके पास आता है जनाब सेवन्थ पे, क्या आपको एक्सटर्नल एलईडी लेनी चाहिए? बिल्कुल, एक ट्वेंटी फोर इंचज़ की या ट्वेंटी सेवन इंचज़ की कबाड़ से आप सेकंड हैंड एलईडी ज़रूर लें। अगर आप इस कोर्स में देखें, आपने ख़ुद पे इन्वेस्ट करना है तो आप ये दोनों चीज़ों, जब वो कोई भी एक एलसीडी लेंगे तो वो तकरीबन आपको पाँच हज़ार पाकिस्तानी रुपये से लेके दस हज़ार की मिलेगी। अगर आप वो एक ले लेते हैं तो क्या करें, आप Laptop की स्क्रीन खोलें, उस पर मेरे लेक्चर सुनें और बड़ी स्क्रीन के ऊपर आप प्रैक्टिस करते रहें, तो आपके पास डबल स्क्रीन चल जाएंगी एक ही जगह पे रहते हुए। दैट्स रियली गुड, ठीक है। और जब भी आप आज के दौर में Laptop लें, आप साथ में एक हेडफोन ऐसा लें जो वायर्ड हो। वायर्ड क्यों मैं बताता हूँ, ब्लूटूथ वाले बड़े काम ख़राब करते हैं, और उसके साथ माइक लगाओ, ठीक है। माइक प्लस हेडफोन वाला जो हेडफोन होता है वो ज़रूर लें, क्योंकि आपने अगले छः माह में मेरे साथ मीटिंग्स में भी आना है, मेरे साथ आपने गुफ्तगू भी करनी है और अपने टीममेट्स के साथ भी बातें करनी है। So this is the must thing you need to buy before going towards this course. बहरहाल बाकी एक चीज़ मैं अक्सर कहता होता हूँ, सीखने के लिए अगर Laptop की नब्ज़ चल रही है ना, मतलब सांसें चल रही हैं, बहुत फिट है आपका Laptop, don't worry about anything. ये मैं चीज़ें उस उन लोगों के लिए बता रहा हूँ जो फ्यूचर में प्लान कर रहे हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत हमारे पास आता है, तो मैंने कोशिश की कि इस क्वेश्चन को यहाँ पे एड्रेस किया जाए। तो ये कुछ स्पेक्स हैं, ये कुछ चीज़ें हैं जो मैंने आपको बता दी हैं। बाकी Laptop किसी भी कंपनी का हो, इट्स अप टू यू, आपने बाय करना है। पाकिस्तान में कुछ कंपनीज़ के नहीं मिलते, इंडिया में मिल जाते हैं, नेपाल में मिल जाते हैं, बांग्लादेश में मिल जाते हैं, बाहर रहने वाले को लोगों को भी मिल जाते हैं। तो आप इस चीज़ पे गौर करें। कुछ लोग क्या करते हैं, टच स्क्रीन वाला Laptop लेने की कोशिश में लगे होते हैं, ठीक है। मैं आपको एक बात बता दूं, जब आप टच स्क्रीन वाला Laptop लेते हैं ना, उसकी दूसरी स्पेक्स उतनी ही कम हो जाती हैं, क्योंकि वो डेलिकेसी में आ जाता है फिर। हाँ, अगर वो स्पेक्स सेम है और टच स्क्रीन का आपको एडिशनल बेनिफिट मिल रहा है, उसको ज़रूर लें। क्यों? ये जैसे मैं अब लिख रहा हूँ, मेरे पास ग्राफिक टैबलेट है, आप पूरे Laptop पे अपने नोट्स भी बना सकते हैं और उसको आईपैड की तरह या जो आपकी टैबलेट होती है उस तरीके से आप उसको यूटिलाइज़ भी कर सकते हैं। So this is an additional benefit. This was all about कि आपने Laptop कौन सा लेना है, अगर लेना है तो। अगर आप Laptop लेना चाहते हैं और Laptop के पीछे पड़े हुए हैं तो these were my advices. Advices advices क्या होता है, जो भी मुझे इंग्लिश नहीं आती यार, सॉरी फॉर दैट। ਜਿਹੜਾ ਵੀ Laptop है, नब्ज़ चलती है, खंगदा खुंगदा है, that's fine, go for it, don't worry about anything, बाकी सब बिल्कुल ठीक ठाक रहेगा। ठीक हो गया, Laptop की समझ आ गई।